नमस्कार, silk TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ विकास कुमार। सत्रह राज्यों के इक्यावन सीटों पर उपचुनाव को लेकर मतदान जारी है। हम आपको बता दें कि यूपी में ग्यारह सीटों पर और हरियाणा में नब्बे सीटों पर, तो वहीं महाराष्ट्र के दो सौ अट्ठासी सीटों पर सुबह से ही वोटिंग शुरू हो गई है। महाराष्ट्र में एन डी ए और यू पी ए के बीच सीधी टक्कर है, तो वहीं बिहार के बांका बेलहर विधानसभा उपचुनाव में चार प्रत्याशी मैदान में है, जिसमें आर जे डी और जे डी यू के बीच सीधी टक्कर है। बेलहर विधानसभा क्षेत्र की बात करें तो वर्तमान जदयू सांसद गिरिधारी यादव की लोकसभा चुनाव में जीत के बाद यह सीट खाली हो गया था। बेलहर सीट पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने जदयू सांसद गिरिधारी यादव के भाई लालधारी यादव को चुनावी मैदान में उतारा है। लालधारी यादव का सीधा मुकाबला राजद के रामदेव यादव से है। रामदेव यादव पूर्व में बेलहर से विधायक रह चुके हैं। bhagalpur नाथनगर सीट की बात करें तो वर्तमान जदयू सांसद अजय मंडल की जीत के बाद यह सीट खाली हो गया था। इस सीट पर जदयू ने संगठन से जुड़े कार्यकर्ता को टिकट दिया। लक्ष्मीकांत मंडल जदयू में जिला एवं प्रदेश के महत्वपूर्ण पदों पर रह चुके हैं। गंगोता बहुल क्षेत्र होने के कारण जदयू ने लक्ष्मीकांत पर भरोसा जताते हुए चुनावी मैदान में खड़ा किया है। वहीं जदयू के लक्ष्मीकांत मंडल का मुकाबला राजद की रबिया खातून से है। इन दोनों प्रत्याशियों के बीच निर्दलीय प्रत्याशी जिला परिषद सदस्य डॉक्टर अशोक कुमार आलोक सीधी टक्कर देते हुए नजर आ रहे हैं। कुल मिलाकर नाथनगर विधानसभा उपचुनाव में त्रिकोणीय मुकाबले के आसार दिख रहे हैं। इस उपचुनाव में चौदह प्रत्याशी चुनावी मैदान में है। नाथनगर विधानसभा क्षेत्र में तीन लाख सोलह हजार मतदाता चौदह प्रत्याशियों के भाग्य का फैसला करेंगे। नाथनगर विधानसभा क्षेत्र में तीन सौ सात मतदान केंद्र बनाए गए हैं। क्या कुछ चल रहा है नाथनगर विधानसभा क्षेत्र के बूथों पर, आइए हम आपको दिखाते हैं। सीधे रुख करते हैं अपने संवाददाता सुमित शर्मा के पास। सुमित, क्या कुछ चल रहा है विधानसभा क्षेत्र में?
नाथनगर विधानसभा उपचुनाव को लेकर सभी बूथों पर मतदान शुरू हो गया है। अभी हम खड़े हैं नाथनगर स्थित कंजिया आदर्श मतदान केंद्र पर। आप देख सकते हैं कि किस तरह से मतदान केंद्रों को सजाया गया है, फूलों से, गुब्बारों से सजाया गया है। हालांकि हम देख सकते हैं कि मतदाता बहुत कम संख्या में जुट रहे हैं, लेकिन जो भी मतदाता जुट रहे हैं उन्होंने उनमें काफ़ी उत्साह देखी जा रही है।
उपचुनाव को लेकर bhagalpur एस एस पी आशीष भारती सुबह से ही क्षेत्र के सभी बूथों का जायजा ले रहे हैं।
को लेकर सुरक्षा की व्यवस्था की गई है।
मतदान को लेकर के सुरक्षा की पूर्ण व्यवस्था की गई है, जिसमें करीब अठारह सौ के आसपास जो पुलिस पदाधिकारी और बल है उनकी प्रतिनियुक्ति की गई है। इसमें हम लोगों ने सभी बूथ पे स्टैटिक पुलिस पदाधिकारी और बल प्रतिनियुक्त किया है। इसके अतिरिक्त चौबीस सेक्टर बनाए गए हैं, सात जोन बनाए गए हैं, तीन सुपर जोन हैं और एक उसके भी वरीय जो वरीय जोन जोनल प्रभारी हैं। तो सभी लोग भ्रमणशील हैं और आ, हम और डी एम साहब भी सभी जगह देख रहे हैं। अभी तक जो डेढ़ घंटे में जो स्थिति आई है उसमें अभी पोलिंग का जो परसेंटेज है वो काफ़ी कम है। उम्मीद है कि वो आगे पिकअप करेगा। सुरक्षा की पूर्ण व्यवस्था सुनिश्चित की जाएगी।
कहीं से कोई घटना?
कहीं से कोई भी घटना की खबर नहीं है और पुलिस पूरी तरीके से मुस्तैद है।
जिला प्रशासन और पुलिस प्रशासन ने पूर्व में ही सारी तैयारी पूरी कर ली थी। मतदान केंद्र पर मतदाताओं के लिए मूलभूत सुविधाओं का ख्याल रखा गया है। bhagalpur के सबौर में सखी मतदान केंद्र बनाया गया है। सबौर मतदान केंद्र पर हमारे संवाददाता सैयद इनामुद्दीन मौजूद है। बात करते हैं अब अपने संवाददाता सैयद इनाम से। सैयद।
जी विकास, नाथनगर विधानसभा उपचुनाव को लेकर मतदान शुरू हो चुका है। इस वक्त हम मौजूद हैं सवार उच्च विद्यालय के सामने बूथ संख्या दो सौ अंठावन के समीप। जो मतदान है उसकी प्रक्रिया ससमय सभी बूथों पर शुरू हो चुकी है। कुछ बूथों को अगर छोड़ दें तो कुछ बूथों में ई वी एम में खराबी होने के कारण, वी वी पैट में खराबी होने के कारण कुछ बूथों में आधा घंटा एक घंटा विलंब से मतदान की प्रक्रिया शुरू हुई है। और इस बार चौदह प्रत्याशी नाथनगर विधानसभा चुनाव को लेकर मैदान मैदान में है और चौदह प्रत्याशियों के भाग्य का फैसला तीन लाख से अधिक मतदाता अपने वोट के चोट से करेंगे। और जो अभी जो मतदान की स्थिति देखने को मिल रही है विभिन्न बूथों पर कि मतदाताओं की संख्या काफ़ी कम है। हालांकि पुरुष मतदाता मतदान करने के लिए आ रहे हैं, लेकिन अगर महिला मतदाताओं की बात करें तो महिला मतदाताओं का प्रतिशत काफ़ी कम है। हालांकि इसके लिए महिला मतदाताओं में जागरूकता पैदा करने के लिए जिला प्रशासन के द्वारा भी कई कार्यक्रम आयोजित किए गए थे, रैलियां निकाली गई थी, मतदाताओं को जागरूक करने का हर संभव प्रयास किया गया था। लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं यह सारा कार्यक्रम जो भी जो भी चलाई गई थी योजनाएं जागरूक करने की, वो कामयाब होती नज़र नहीं आ रही है। जो मतदाता है उसमें अब धीरे धीरे जो है तो मतदाताओं के आने का सिलसिला जारी हुआ है, लेकिन हालांकि फिर भी जो भीड़ होनी चाहिए, जो जितने वोटर हैं, जितने जितनी मतदान होनी चाहिए वैसी मतदान नहीं हो पा रही है। बूथों पर सुरक्षा की कड़ी व्यवस्था रखे हुए हैं। दूसरी तरफ जो चौदह प्रत्याशी हैं वो भी अपनी पुरजोर कोशिश कर रहे हैं कि मतदाता घर से निकले और वो अब मतदान केंद्रों पर जाए।